नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए डेट है 15 जून, डिस्कस करेंगे the Hindu newspaper और PIB that is press information bureau का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। तो लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले आज पीआईबी की बात करें तो न्यूज में है जीवन वायु। जीवन वायु जो है देश का first power free CPAP device होगा। CPAP continuous positive airway pressure. अब देखिए सीपीएपी के बारे में गाइस बात करें तो ये एक ट्रीटमेंट मेथड होता है उन पेशेंट के लिए जिनको सांस लेने में दिक्कत होती है सोते हुए, जिसे कहा जाता है स्लीप अपेनिया। ठीक है गाइज, आईआईटी रोपड़ के द्वारा जीवन वायु को डेवलप किया गया। नेक्स्ट बात करें गाइज तो देखिए हमारे प्राइम मिनिस्टर की हाई लेवल मीटिंग में बोलते हुए बताते हैं कि भैया ओवर द लास्ट 10 साल अराउंड 3 million hectare of forest cover has been added. दूसरा हम काम कर रहे हैं रिस्टोर करने के लिए 26 million hectares of degraded land by 2030 to achieve an additional carbon sink of 2.5 to 3 billion ton of carbon dioxide equivalent. ठीक है गाइज, नेक्स्ट बात करें तो देखिए सिप्री रिपोर्ट the Hindu में बिल्कुल न्यूज में है। तो देखिए सिप्री जो है Stockholm International Peace Research Institute, तो इस रिपोर्ट में बताया गया कि नंबर ऑफ न्यूक्लियर वारहेड जो है ग्लोबली वो इंक्रीज हो रहे हैं और चाइना, इंडिया, पाकिस्तान जो है वो एक्सपेंड कर रहे हैं न्यूक्लियर आर्सेनल को। ठीक है गाइज, नेक्स्ट बात करें गाइज तो देखिए इनविजन, इनविजन जो है ये मिशन है वीनस के लिए NASA sorry European space agency का। ठीक है, और देखिए और भी मिशन है वीनस के लिए, जैसे नासा के जो मिशन थे जैसे डाविंसी है, वेरिटास है, मैगलन मिशन है। ठीक है, जापान की बात करें तो अकात्सुकी और यूरोपियन स्पेस एजेंसी ही की बात करें तो वीनस एक्सप्रेस भी। ठीक है गाइज, दूसरा इसके बाद the Hindu की आज गाइज बात करें तो देखिए आपको देखने को मिलेगा कि राजस्थान की जो सरकार है वो सेटअप करने की बात बोल रही है वैदिक एजुकेशन बोर्ड, जिससे कि एंशिएंट टाइम में क्या कुछ पढ़ाया जाता था उनके बारे में शिक्षा दी जाए। दूसरा अगर पीआईबी की बात करें आज पीआईबी के बारे में तो देखिए जरदालू जो मैंगो है बिहार से यूके में उनको एक्सपोर्ट किया जाएगा, पहले अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है गाइज, नेक्स्ट बात करें तो देखिए one nation one ration card के बारे में चर्चा है, अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के बारे में यहाँ पे बताया गया है, आज दोबारा से डिस्कशन है the Hindu में, उसके बारे में भी अच्छे से कर चुके हैं। नाटो है न्यूज में फिर से, नाटो के बारे में भी अच्छे से कर चुके हैं। इन्फ्लेशन है तो बेसिक इकोनॉमी की ये टर्म्स होती है, इनके बारे में पता होना चाहिए। हमारे वीडियो में कोई ऐड नहीं आती, आप बिल्कुल देख सकते हैं। ठीक है गाइज, इसी के साथ देखिए अगर आपका कोई भी सजेशन है, कोई भी सुझाव है, नो डाउट आप मुझे कमेंट या मेल कर सकते हैं। मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a awesome day.